हेलो गाइज मेरा नाम है हिमानसू और आप देखरे है रेसल एलर्ट एपिसोड में शाती सत मेरे परस रोल रंबल से जूरी ये काफी बड़ी अपडेट है तो सबसे पहले हम इस्विक के स्मग्डाउन से जूरी चीजों से शुरुआत कर लेते हैं तो सबसे पहली चीज जिसे डवीक ड़ली ने इस्विक के स्मग्डाउन ग्लिक कर दिए ऑफि सब देड़ कोई यह मैच खत्म होते वे दिख सकते हैं डिसकौकाशेरी जैसे मैच मेने जीधे सकते हैं कीयरी आ क्रोस लींचे सब्सक्राइं कोई एपृट कोई यह प्या लगता है यहां पर किसकी जीत ओने वाली है रेमाली जौने कोई नेक्स्ट मैचेस जो WWE ने ओफिशियल कर दिये वो जूड़ी हुए SmackDown Tag Team Championship के टूर्णामेंट से जो की semi-finals मैचेस होने वाले और जो भी यहाँ पर जीतेगा वो टीम चली जाएगी finals में तो उसमें से सबसे पहला मैच है Drew McIntyre and Samus versus Hit Row के बीच देन जैसे कि अभी Drew McIntyre and Samus के टीम काफी अच्छा काम करी है तो मुझे ने लगता कि वो यहाँ पर हारने वाले और वो हमें यहाँ पर finals में possibly जाते वे दिखने वाले यारी कि वो हमें हराते वे दिख सकते हिट Row को इसके बाद जो अपना दूसरा सेमि-final मैच है वो हमें देखने को मिलने वाला है Imperium versus Legado Delphantasma के बीच तो दोनों Hill टीम है और यह बता पाना काफी अदा मुस्किल है कि यहाँ पर किसकी जीत होगी बट श्टिल WWE Legado Delphantasma को अच्छा बुक करती है तो मुझे लगता है यहाँ पर उनकी ही जीत होने वाली है और वो फाइनल्स में पहुँच कर फेस करने वाले है Drew McIntyre and Samus को इसके लावा RAW में हम सब ने देखा ही था कि किस तरह से Undertaker and Bray Wyatt ने मिलकर अटेक किया था LA Knight पर सो बिच ब्लैक मैस से पहले LA Knight अपना बदला जहूर से लेना चाहेंगे और जो रूमर सारे है कि हमें अंकल होडी का कुछ सीन देखने को मिल सकता है Royal Rumble के पेपर व्यू में तो मेबी उसकी हिंट हमें इस विक के SmackDown में देखने को मिल सकती है Solid Flair vs. Sonia Devil के बीच जैसा कि Sonia Devil ने Solid Flair पर अटेक भी किया है और उसे री मैच की भी डिमांड की है और ऐसे रूमर्स निकल करा रहे है इनका मैच आप सबको एड़ होते हैं दिख सकता है Royal Rumble के पेपर व्यू में जो की परसनली मैं देखना नहीं चाहता बठा इसके बाद फाइलि बात कर ली जाए उस चीज के बारे में जिसे WWE ने कर दिया है इस विक के SmackDown में ओफिशियल और वो रोमर्स निकल के लिए काफ़ जादा इसके साबित हो सकता है और वो है Kevin Owens vs. Solo Sikua का मैच अब आप सबको पता हिए इस विक का SmackDown होने वाला है Royal Rumble से ठीक 24 आर्स पहले और Royal Rumble पेपर विउ में Kevin Owens को एक काफी बड़ा मैच लड़ना है रोमर्स निकल के साथ जो की है Undisputed WWE Universal Championship के लिए और अगर वो ठीक 24 आर्स पहले एक काफी बड़े मैच में रैसल करते है जो कि आप सब जानते हैं Solo Sikua के अगेंस्ट होने वाला है जो कि एक हार इटिंग सूपरस्टार है अगर कुछ भी प्रॉब्लम होती है तो उसकी एफेक्ट हमें देखने को मिल सकती है Undisputed Championship Match में और WWE अभी Road to WrestleMania मेरिया में कुछ भी गरबर नहीं करना चाहेगी रोमरी रेंस के प्लैंस में इसलिए मुझे लगता है इस मैच को WWE जादा 5 स्टार बनाने के बारे में नहीं सोचेगी यहाँ पर हमें Bloodline अपने interference करते वे दिख सकते हैं And वो attack कर सकते है Kevin Owens पर And आप सब को पता ही है Last week के Smackdown में तो Kevin Owens ने अकेले ही पूरे Bloodline पर attack किया था Romer Reigns पर भी attack किया था Romer Reigns भी हमें इस week के Smackdown में देखने को मिल सकते हैं जो कि Kevin Owens पर attack करकर अपना last week के attack का बदला लेते वे दिख सकते हैं And अपना final message send कर सकते हैं ठीक Royal Rumble से पहले So guys यही थे वो कुछ बड़ी चीज़े जो कि हमें इस week के Smackdown में देखने को मिल सकती है वैसे अगर इस week के Smackdown में हमें Romer Reigns एंड Kevin Owens का ब्रॉल देखने को मिलता है तो आपको क्या लगता है इस बार Upper Hand किसे मिलने वाला है फिर से Kevin Owens को या फिर Romer Reigns को वो ज़वर से नीचे comment करकर बताना बठा अब फाइली बात कर लीज़े उस update के बारे में जो कि फैंस को और वज़द एकसाइट कर सकती है Royal Rumble Pay Per View के लिए तो मैंने आसव को बताया था कि हमें Forbidden Door open होते वे दिखने वाला है Royal Rumble Pay Per View में यानि कि WWE Company के बाहर से कोई Superstar आने वाला है वो NGPW से हो सकता है वो AEW से हो सकता है और ऐसी updates निगल कर आ रही है कि जो भी Superstar आने वाला है उसे huge amount of money offer किया जा रहा है अब वो कौन होने वाला है और क्या वो हमें Men's Rollerable Match में आते वे दिखेगा या फिर Women's Rollerable Match में वो तो पता चली जाएगा बस दो दिनों में लेकिन फैंस होब करें कि वो Superstar हो AEW से भली वो Jerry को हो भली वो Moxley हो या फिरो CM Punk लेकिन आप सब मुझे ये comment करकर ज़रूर से बताना है कि अगर company के बार से कोई Superstar आ रहा है तो आप किसे देखना चाहोगे इसके लावा अगर वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को भी लाइक कर दीजे और चानल को सस्क्राइब करने के साथ-साथ उसके बगल वाले बेल अगन को भी जरूर प्रेस कर दीजे तो मिलते हैं अगली वीडियो में